हाय माय डियर फ्रेंड्स, मैं डॉ.अजित और मेरे यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। वणक्कम, आदाब, सत श्री अकाल, राधे राधे मित्रों, केम छो माउली, रामकृष्ण हरि। आज हम आपको amla candy, आवला के गुणधर्म बताने वाले हैं। जो मेरे हाथ में आज आवला आपको दिख रहा है, तो इसके बारे में आप से जानकारी साझा करने वाला हूँ, क्योंकि आयुर्वेद में इसको रसायन कहा गया है, जैसे कि एलोवेरा, जैसे कि हरितकी, तुलसी और गिलोय। इसको आयुर्वेद में बहुत ही बड़ा स्थान है। इनको रसायन कैटेगरी में रखा गया है, क्योंकि जितने भी सदियों से जितने भी औषधि आयुर्वेद की बनती आ रही है उसमें आंवला रहता ही है। त्रिफला चूर्ण जो है उसमें आंवला रहता ही है। तो इस तरह से आंवला का आयुर्वेदिक जो औषधि उसमें बहुत ही बड़ा महत्व है और चरक संहिता में भी आमलकी रसायन का उल्लेख है। इसीलिए आज हमने टॉपिक चुना है आंवला के बारे में आपको जानकारी साझा करना चाहते हैं। तो जो लोग अभी अभी चैनल पे जुड़े हैं उनको मेरी गुजारिश है कि वहाँ जो लाल बटन है वीडियो के नीचे उसको प्रेस करें, जिससे चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा, जो कि बिल्कुल फ्री है। और जो कुछ भी हम वीडियो पोस्ट करेंगे सीधा जानकारी आपके पास आएगी और लाइक करके रहना। तो मित्रों, ये जो आंवला है ये बहुत ही बेस्ट है। सदियों से ऋषि मुनियों ने इसको बहुत सारे औषधि बनाते वक्त इसका इस्तेमाल किया है। जैसे कि फेस पैक, सौंदर्यवर्धन में भी ये बहुत ही गुणकारी है। आंवला का तेल बनाते हैं, जो नारियल तेल में भून के आंवला को बनाते हैं, तो इससे काले घने बाल होते हैं। दूसरा, फेस पैक बनाने के लिए आंवला का जो पाउडर रहती है उसमें रोज़ वाटर या कर्ड मिला के हमारे चेहरे के ऊपर फेस पैक लगा सकते हैं। इससे क्या हो जाएगा, झुर्रियाँ मिट जाएगी और चेहरा सतेज हो जाएगा और एक अलग ही किस्म की चेहरे के ऊपर चमक आएगी। <coughs> सॉरी। तो इस तरह से आंवला बेस्ट है। तो अपने बच्चों को दीजिए। आंवला खाने का सही समय क्या है, कितना आंवला खा सकते हैं, तो एक दो आंवला खा सकते हैं। इसमें 56 कैलोरीज है। इसे indiangooseberry भी कहा जाता है। तो कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन्स, फैट और विटामिन सी का बेस्ट रिसोर्स है। विटामिन सी इम्यूनिटी बूस्टर है, इम्यूनिटी बूस्टर है। तो अपने बच्चों को जरूर दीजिए, तो वायरस और बैक्टीरिया से राहत मिलेगी। और अपने बच्चों को दीजिए। और जिनकी आंखें कमज़ोर है, मोतियाबिंद का प्रॉब्लम है या कैटरेक्ट का प्रॉब्लम है, तो ऐसे में ये विटामिन ए का बहुत ही रिसोर्स है। इससे आंखों की रोशनी तेज होगी, तो कैटरेक्ट से आगे चल के आप बच सकते हैं। तो इसको ज़रूर अपने डाइट में समाविष्ट करें। हड्डियों को मजबूत देगा, क्योंकि कैल्शियम का रिसोर्स है, कैल्शियम, फास्फोरस, मैग्नीशियम और कॉपर का रिसोर्स है। कॉपर से याद आ गया कि ये ब्लड जो जिनको ब्लड शुगर की बीमारी है, यानी डायबिटीज़ की बीमारी है, तो ऐसे में इसको ले सकते हैं, क्योंकि ये इंसुलिन हार्मोन को कंट्रोल करता है, फ्री रेडिकल्स को हटाता है, <coughs> कैंसर प्रतिबंधक है। तो इसलिए आपको हर दिन आंवला खाना चाहिए। सौ रोगों के लिए रामबाण एक आंवला है, तो इसको दो तीन आंवला आप खा सकते हैं। खाली पेट खाओगे तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा, लेकिन आपको तुरंत चाय कॉफ़ी नहीं पीना है। खाली पेट आंवला खाओगे तो एसिडिटी से राहत मिलेगी। तो इस तरह से आंवला के बहुत सारे ढेर सारे फायदे हैं। आप इसको अचार के रूप में खाए, पाउडर के रूप में खाए, पाउडर के रूप में खाना है तो रात को खा सकते हैं, तो आपको ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। बालों के ऊपर पाउडर का लेप भी लगा सकते हो, बाल धो सकते हैं, केमिकल से फ्री रहेगा। तो आंवला एक बेस्ट औषधि है और रसायन है, तो इससे खाने से स्फूर्ति आएगी, दिमाग तेज होगा, जो थकान आती है वो मिट जाएगी, तो आपके ऊपर इंथुजियाज्म बढ़ जाएगा, आपको काम करने की उम्मीद बढ़ेगी, थकोगे नहीं। वर्कआउट करने के बाद भी खा सकते हो, वर्कआउट करने से पहले आंवले का जूस भी ले सकते हो, आंवले का जूस ले सकते हो, उसमें बीट रूट का भी जूस मिक्स कर सकते हो, ऐसे कोई दिक्कत नहीं है। तो amla candy के रूप में खा सकते हो, पाउडर फॉर्म करे, जूस करे, अचार करे, मुरब्बा करे, कौन से भी चीज़ में खाए, लेकिन इसको ज़रूर खाए। ज़्यादा भी नहीं खाना है, कोई भी खा सकता है, प्रेगनेंसी में भी खा सकते हैं, बच्चे से लेके बूढ़े तक हर कोई आदमी इसको खा सकता है। इस तरह से आंवला बेस्ट है। बच्चों को आप च्यवनप्राश के रूप में भी दे सकते हो और इसमें पेक्टिन, फ्लेवोनॉइड्स रहता है जो कोलेस्ट्रॉल को कम करेगा। इसमें पॉलीफिनॉल्स रहता है जो रिसर्च के अनुसार कैंसर सेल्स से हमें बचाव करेगा। और शहद, आंवला और अदरक का सिरप भी ले सकते हैं, ये बॉडी के लिए बेस्ट है। ये आंवला जो है बैड कोलेस्ट्रॉल को घटाता है, गुड कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाता है, तो ये बेस्ट है। और हमने आपको बताया कि डायबिटीज़ में भी ये बेस्ट है। इस तरह से आप इसको लीजिए और ये एजिंग प्रोसेस झुर्रियाँ मिटाता है, फ्री रेडिकल्स को घटाता है, बॉडी डिटॉक्सीफाई करता है, यानी जो विषैली पदार्थ है वो बॉडी से बाहर निकलता है। इस तरह से बेस्ट है। डाइजेस्टिव सिस्टम को मजबूती देता है, लीवर का फंक्शंस बढ़ाता है। तो amla आपको खाओगे तो ये सुपर फूड है, आयुर्वेद में इसको अमृत फल भी कहा गया है। और इसको च्यवनप्राश में इस्तेमाल करते हैं। Zinc, magnesium, potassium, vitamin E, vitamin C, iron, carotene का ये और कैल्शियम का ये रिच सोर्स है, तो इसको ज़रूर आजमाइए। तो ये ब्लड को प्यूरिफिकेशन करेगा, पिंपल्स को निकालेगा, चेहरे के ऊपर तेज लाएगा, तो सर्दी जुकाम अल्सर्स में ये राहत देगा, तो इसको ज़रूर खाए। और जिनको वज़न कम करना है, मोटापा में इसको खा सकते हैं, इससे वज़न बढ़ेगा नहीं और ये वज़न कम करने के लिए बहुत ही अच्छा असरदार है। तो आंवला को आप ज़रूर खाइए। आंवला से आपको एसिडिटी का प्रॉब्लम नहीं होगा। और जो एंटासिड की दवाई आप खाते हो, रैबीप्राजोल, पेंटाप्राजोल, पैन डी और जितने भी सारे हैं, उससे अच्छा amla candy का इस्तेमाल करो और ये बेस्ट है, बच्चों से लेके बूढ़े तक सभी खा सकते हैं। एसिडिटी से छुटकारा मिलेगा, खट्टी डकार नहीं आएगी, डाइजेशन अच्छा और प्रॉपर तरीके से होगा और आपका पचन शक्ति भी बढ़ेगी। तो हमारे इन्फॉर्मेशन है आपको कैसी लगती है हमें ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। मैं डॉ.अजित ऐसी महत्वपूर्ण जानकारी आपसे शेयर करता रहूँगा। मित्रों नमस्कार, बाय बाय।